बारमेर जिले के ग्रामिन थाना इलाके के बारमेर विशाला सडक मार्क पर सवारियों से भरी मीनी बस रेत में धसने से पलट गई इस हाथसे में बस में सवार एक व्यक्ति की मोथ हो गई वहीं एक दर्जन से ज़्यादा व्यक्ति घायल हो गए है बस पलटने के बाद आसपास के लोगों ने प्राइवेट गारियों से घायलों को जिला चिकित साले पहुँचाया जानकारी पर पुलिस भी मौके पर पहुँची और मृतक के शव को मोर्शरी में रखवाया बाड में जिले के ग्रामेर थाना इलाके के बाड में विशाला सडगमार पस सवारियों से बड़ी मिनी बस रेत में फसने से पलट गई इस हाथ से में बस में सवार एक वैक्ति की मौत हो गई वहीं एक दरजन से जादा लोग घायल हो गई बस पलटने के बाद आज पास के लोगों ने नीजी वहनोग से गायलों को राज के चिकित साले पहुचाया जानकारी पर पुलीस भी मौके पर पहुचे और मिर्तक के सव को मोर्शरी में रखवाया विशाला चोके से मौके पर पहुचे पूलीस ने पूरी हाथ सी की जानकारी ली वहीं राज के चिकित साले के इमर्जन्सी में बड़ी संख्या में गायलों को पहुचने पर एक बार की अफरा तफरी का माहोल बन गया पुलीस के अनुचा बाड़बे से जाने वाली बस सोंबार को सुबह विशाला से सवारिया देकर रवाना हुई थी इस दोरान तिरसंग्री गाउं के पास सवारियों से बरी मिरी बस सडक के नारे रेत में दसने से बेकाबू होकर पलट गई अब पर निचे फुल भर रही थी टैम का आवाज फुल था उसलिए उसकी बहुत घंडाई से जला रहा था तो डूशेंग्रमपाल से रोज विश्टराशी आद्वी उपर निचे अच्छी आज लगी बहुत लगी बहुत लगी ए मिनी बस सवारियों से खचा खच बरी हुई थी जानकारी मिलने पर विशाला चोकी पुलिस मौके पर पहुचे और अम्बूलेंस को सूच ना दी महीं प्राइविट गाड़ी और अम्बूलेंस से खचा खच बर वे जा गया बस में सवार सवारियों का कहना कि मिनी बस नीचे से उपर तक दौनों जगा सवारियों से पूरी भरी हुई थी फौन पर बात करने और लापरवाई के कारण यह हाथसा हुआ है बार में ग्रामिन थानादिकारी परबत शिंग के मताबिक मीनी बस पलटने से एक सवारी की मौत हुई है वहीं 14 जने गाहिल हुए है काहिलों को जिला चिकित चाले में इलाच चलाए बस में दू दर्जन से ज़्यादा सवारिया थी उनमें 14 सवारिया गाहिल हो गई वहीं होस्पिटल में सुलिमान खान उम्र 55 पुत्र कल्डू खान निवासी तिर्शंगडी बोला ने तम तोड़ दिया